हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आप अपनी स्क्रीन पर ये जो कंपोनेंट देख रहे हैं, इसका नाम है LED. LED का फुल फॉर्म होता है light emmiting diode. दोस्तों, जैसे कि हमें पता है, LED अलग अलग शेप में और अलग अलग कलर में आती है। ज़्यादातर लोगों को यही पता दोस्तों कि LED को चलाने के लिए तीन वोल्ट की ज़रूरत पड़ती है, जबकि ऐसा नहीं है। हर एक अलग अलग कलर की LED को चलाने के लिए एक अलग वोल्टेज निश्चित किया गया है। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम यही जानेंगे कि किस कलर की LED को कितने वोल्ट पे चलाया जाता है। अगर आप LED को सही वोल्टेज देते हैं तो बिल्कुल प्रॉपर काम करेगा। अगर आप गलत वोल्टेज देते हैं तो हो सकता है वो तुरंत खराब हो जाए या फिर थोड़ी देर चलने के बाद खराब हो जाए। तो आज के वीडियो में दोस्तों हम यही जानेंगे कि किस कलर की LED को कितने वोल्टेज देने की जरूरत पड़ती है। तो आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, जैसे कि हमें पता है कि LED का जो शेप होता है अलग अलग शेप में आता है और अलग अलग साइज में आता है। तो सबसे पहले हम जानते हैं तीन एम एम की LED के बारे में। तीन एम एम दोस्तों, तीन एम एम की जो ग्रीन कलर की LED होती है, इसको चलाने के लिए जो वोल्टेज जो वोल्टेज की जरूरत पड़ती है वो होता है one point eight volt. Green colour की LED को चलाने के लिए 1.8 वोल्ट की जरूरत पड़ती है और रेड कलर की LED को चलाने के लिए 1.8 वोल्ट। वाइट वाइट को चलाने के लिए 2.8 वोल्ट और दोस्तों ब्लू कलर की जो LED है इसको भी चलाने के लिए 2.8 वोल्ट की जरूरत पड़ती है। और आरजीबी, दोस्तों जो आरजीबी कलर की LED है, आरजीबी यानी कि रेड ग्रीन ब्लू जो तीनों कलर में जलती है, इसको चलाने के लिए भी 2.8 वोल्ट की जरूरत पड़ती है। ये जो मैंने अभी आपको बताया ये सिर्फ तीन एम एम की बात कर रहा हूं मैं, पाँच एम एम की नहीं। अब हम जानते हैं पाँच एम एम के बारे में। पाँच एम एम में दोस्तों, पाँच एम एम पाँच एम एम की जो ग्रीन कलर की LED है इसको चलाने के लिए 2.2 वोल्ट से लेकर 2.5 वोल्ट तक आप सप्लाई दे सकते हैं। रेड रेड कलर की LED को चलाने के लिए 1.5 वोल्ट 2.1 वोल्ट, डेढ़ वोल्ट से लेके दो दशमलव एक वोल्ट तक आप दे सकते हैं रेड कलर की LED को चलाने के लिए जो पाँच एम एम में होती है। ब्लू और वाइट ये दोनों सेम वोल्टेज खर्च करती है। इन दोनों को चलाने के लिए 3.2 वोल्ट से लेकर 3.5 वोल्ट तक आप दे सकते हैं। 3.2 वोल्ट से लेकर 3.5 वोल्ट। वाइट वाला भी सेम वोल्टेज पे चलता है।
ठीक है, अब आते हैं आरजीबी पर। आरजीबी पाँच एम एम की LED आरजीबी है तो उसको चलाने के लिए साढ़े तीन वोल्ट से लेकर आप चार वोल्ट तक दे सकते हैं। दोस्तों LED को चलाने के लिए जो परफेक्ट वोल्टेज होता है ये आपके सामने स्क्रीन पर है, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और ये तीन एम एम का है। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। नमस्कार।